का सेंधमारी जारी है बीज़पी आगामी लोगसबा चुनाव यानि 2024 लोगसबा चुनाव को लेकर लगातार एक्टिव मोट में हैं मिशन 2024 को सियासित दिगजों के बीच बार पलट बार का भी दौर चारी है गुंडा में वीज़पी सांसद ब्रिजपोशन सिंग एक पर फिरोधियों पर बरसे मौका था प्रतिभा समान समारू का और इस दौरान वीज़पी सांसद एक नारी शक्ती के गीत पर भावुक होकर रोनी लगे तो ही जब मंच को साजा किया तो अपने उम्र के बारे में चर्चा करते हुए पहलबानों पर निशाना सादेते हुए भी नजर आए ये रिपोर्ट देखिए दरसल मंच पर मौजूर एक महंत की गीत पर ब्रजभूशड सिंग रोने लगे ब्रजभूशड को रोता देख उनका नाती आकर उनके पास बैठ गया जो अपने दादा को दिलासा देते नजर आया उधर कारिकर्म के दौरान ब्रजभूशड सिंग का एक बार फिर से आकरामक अंदाज नजर आया ब्रजभूशड ने गिन गिन कर विरोधियों पर निशाना साधा कॉंग्रिस से लेकर एस्पी टीमसी सहित कई विपक्षी पार्टियां उनके निशाने पर रही विपक्षी पार्टियों की एक जोटता परतंज कस्ते हुए ब्रजभूशड सिंग ने का कि गटबंधन का वो खिनेता कौन है ये किसी को नहीं पता ये जो गटबंधन का नाम मामसुन है पर हम भी जानते है इंडिया मुल्यायतिन को भी जानते है इंडिया को भी जानते है तो ऐसे गटबंधन पहले भी हो शुक्या है फर कितना है कि पहले कांग्रेस के खिलाब होता है आज भी जीपी के खिलाब है लेकिन ऐसे गटबंधन जब भी बने है सतात्तर में क्या हुआ है दो साल तक सरकार चली है दो प्रदान मंत्री बने है अब यह जो इंडिया का गटबंदन हुआ है इसमें 26 दल है तो माली जी इसमें चार प्रदान मंत्री बन सकते हैं दो साल के अंदर चार बन सकते हैं ऐसा दिखाई पढ़ रहा है दो साल के अंदर चार है आखिर इनको कंट्रोल कौन करेगा, नेता इनका कौन होगा, सबकी अलग-अलग इसू है वही राहूल गांधी पर हमला बोलते हुए कुष्टी संख्य पूर्वध्यक्ष ने कहा कि राहूल गांधी अपने पार्टी को मजबूत करने की जगए, आज शित्रिय दलों के साथ दोस्ती में लगे हैं एक समय होता था जब इस देश के अंदर कांग्रेस के खिलाब लोग इकठा होते थे और शेत्रिय दलों को इकठा करते थे लेकिन राहूल गांधी के नेतुत का ये पढ़राम रहा कि आज राश्ट्रिय दल होते हुए वो जाकर के छेत्रिय दलों के गोधी में बैठ गए और आज राहूल गांधी जी जाकर के जो है अपने पार्टी को मजबूत करने के बजाए वो पैठ गए जाकर के गोधी में और आब यात्रा कर रहा है यात्रा को उद्दिस क्या है टार्गेट क्या है बिजन क्या है वेपक्ष के अविश्वास प्रसाओं पर ब्रजगूशवट सिंह वेपक्षी नेताओं को राजनाथिक सलहा देते नज़रा है पर्लियमेंट चल लई है, आपको पर्लियमेंट के फोरम परागदर आकर अपने विचार रखने चाहिए, अपनी बात करनी चाहिए, सरकार के अलोजना करनी चाहिए, सरकार के गलत मीतियों के अलोजना करना चाहिए, आपके लिए पर्लियमेंट वनी है, हमारे जिसे नेता है जिसे हम लोग हैं, हम तो चाहेंगे तो हमको समय भी नहीं मिलेगा, पांच मिनट, दस मिनट, बहुत आग्रा गरेंगे पार्टी में, तो पांच मिनट मिल जाएगा, वो अपने दल के नेता है, उनको आग्रा भी नहीं करना है, हर विसेबर बोलना है, उनको समय मिलेगा, छो इसके साथ ही ब्रजभूशर सिंग अखिलेश मृतीश के साथ कई और नेताओं पर भी हमला वर नज़र आए पेत्रिये दलों की भूमिका है लेकिन हर प्रांतों के अपने अलग-अलग इसु है और भीटपक सी में कोई लीडर एशम मुझे नहीं दिकाई पड़ रहा है जो इनको बीचारों के अधार पर एंटा के शूतर में बांच सकUST हूँ अगर मंतां सकती है तो चल यह दौग है बाला आजinte के तुनोध क्या हो रहा है क्या सुप्रीम कोर्ट तक टिपड़ी कर रहा है, तो इनको बांधेगा कौर्ट, छेत्रियों दुले के आहमियत है, उत्रकदेश नकलेश के आहमियत है, लालू और निकेश की आहमियत भी है, लेकिन राश्टिय अस्तर पर इनको कंट्रोल कौन करेगा, क्योंकि विचार धारा तो इनके खिलाफ पैलवानों ने जंतर मंतर पर धरना प्रजैशन भी शुरू किया था, फिलाल वे बेल पर हैं, टीम निउस एस्टेट